हेलो बच्चों, सो हमारे जो है फॉर्म रिलीज़ हो चुके हैं। इसमें आपको बताने जा रही हूँ कि जो आपका रजिस्ट्रेशन है, आपकी फॉर्म फिलिंग है, उसमें किन बातों का ध्यान रखना है और किन बातों का ध्यान नहीं रखना है, ठीक है। सो हमारी और मैं आपको सारी अपडेट दे चुकी है, जो भी अपडेट आई है कि कौन सी डेट, सबसे पहले ही मुझे लगता है मैंने ये अपडेट आपको दी है। आपको Telegram, WhatsApp, Instagram हर जगह आपको अपडेट मिल चुकी है। अब देख लेते हैं हम फॉर्म फिलिंग के टाइम हमें किन बातों का ध्यान रखना है। तो let's see, हमें क्लिक करना है, ये आपका होम पेज है, क्लिक करो अकेडमिक कोर्स पे। और मैंने आपको कहा था, बच्चे बहुत पूछ रहे थे, मैंने कहा था इस वीक में आ जाएगा, नहीं तो नेक्स्ट वीक तो आ ही जाएगा, तो आ गया, ये हमारा आ गया। आपने एकेडमिक कोर्स पे क्लिक करा, यहाँ पे आ जाएगा हमारा ये बीएससी ऑनर्स पे क्लिक करो ना। यहाँ से आपको प्रोसीड करना है, ये तो आपके नोटिस आते हैं। प्रोसीड करा, प्रोसीड करके ये वाला ऐसा पेज खुलेगा जहाँ पे हमें बेसिक रजिस्ट्रेशन करना है और फाइनल रजिस्ट्रेशन करना है। तो सबसे पहले हम बेसिक रजिस्ट्रेशन करना होगा। ये प्रोसेस दो प्रोसेस में होता है, बेसिक और फाइनल। फाइनल में भी दो होते हैं हमारे, generation of unique code and payment, fees payment और चॉइस फिलिंग, ठीक है। तो प्रोसीड, जब उसे प्रोसीड करेंगे तो हमें न्यू बेसिक रजिस्ट्रेशन करना है। सबसे पहले हम न्यू बेसिक रजिस्ट्रेशन करेंगे, जिससे हमें क्या मिलेगा, रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड मिल जाएगा, ठीक है। रजिस्ट्रेशन और आईडी पासवर्ड मिलने के बाद आप लोग जब आगे प्रोसीड करेंगे, लॉगिन करके आप फॉर्म फिल करेंगे, आपकी यूनिक जनरेट जो है आईडी जनरेट होगी। मैं धीरे धीरे आपको बताती हूँ, एक बार देख लो। और सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है कि आप जितने भी कोर्सेज़ के लिए अप्लाई करो, बीएससी वाले जितने भी कोर्सेज़ के लिए अप्लाई करो, उसमें आपको सिर्फ एक ही, note that one single basic registration per candidate is sufficient for taking entrance exam more than one course. ये देख रहे हो, this one, ठीक है। कितने भी कोर्सेज के लिए आपको अप्लाई करना हो, बेसिक रजिस्ट्रेशन एक होगा, लेकिन जब फाइनल रजिस्ट्रेशन होगा ना, वो आपके अलग अलग होते हैं, ठीक है। पर basic registration per candidate for taking entrance exam for more than one course आपको एक ही करना है, okay. Now click on this. यहाँ आपके पास इन्होंने कुछ इंस्ट्रक्शन दिए कि ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आप अपना ऐसा रखना कि एडमिशन तक, जब आपका एडमिशन तक बिल्कुल चले वो, ठीक है, क्योंकि सारी इन्फो आपको उसी पे आनी है। तो ऐसा नहीं कुछ भी कोई सा भी आईडी और कोई सा भी मोबाइल नंबर दे दिया, किसी और का दे दिया, ऐसा कुछ कोई नहीं कि आप जहाँ से फॉर्म भरवा रहे हो उन्हीं भैया का दे दिया, ऐसा कुछ मत करना। अपने घर के अपने पेरेंट्स का नंबर डालना, आपका खुद का है आपका डालना, ईमेल आईडी चलती फिरती डालना। पर्सनल डिटेल आपको सारी सही से भरनी है, कोई मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल ध्यान से भरो। 1 से 1.5 घंटा फॉर्म फिल करने में लगेगा, बिल्कुल ध्यान से करो। वैलिड फोटो आईडी हो, आधार कार्ड वगैरह। और 3 चीज़ लगेगी आपकी, स्कैन फोटोग्राफ लगेगी विद वाइट बैकग्राउंड में, आप ईयर्स आपके दिखने चाहिए, फोटो खिंचवा लेना वाइट बैकग्राउंड के साथ। सिग्नेचर की इमेज चाहिए और लेफ्ट थंब इंप्रेशन चाहिए, लेफ्ट थंब दूसरे वाले हाथ का मेरा, ठीक है। तो ये 3 चीज़ आप करके रखेंगे।
और आप जहाँ से फॉर्म फिल कर पाएंगे वो साइज़ अपने अकॉर्डिंग वो खुद कर देंगे, ठीक है। अगर एप्लीकेबल है तो आपको अपनी मार्कशीट रखनी है 10th और 12th की बोर्ड एग्जाम्स की, और category certificate if you come under any category like SC OBC EWS, वो आप इसमें कर देंगे। एंड PWD वाले हैं तो आप PWD वाला सर्टिफिकेट अपने पास रखेंगे। Now process click on the proceed. ये देखो, ये पूरा हमें ऐसे दिखा दिया उन्होंने कि जो पार BASIC REGISTRATION है of any under graduate course का करके फिर हम फाइनल करेंगे। फाइनल में वही दो चीज़ों मैंने आपको बताई और ये किसके लिए हो जाएगा। फिर उसके बाद आपका ऐसे है तीनों कोर्स के लिए हमारा bsc nursing के लिए, बीएससी पैरामेडिकल के लिए और बीएससी पोस्ट बेसिक के लिए। इधर भी प्रोसीड क्लिक करो, ये हो चुका है हमारा फॉर्म स्टार्ट। पर्सनल डिटेल्स हमें भरनी है, मैं ऐसी करके बताती हूँ। नेशनैलिटी इंडियन, फुल नेम भरो यहाँ पे, ये मेरा इसमें क्लिक नहीं करूँगी, और एंटर यहाँ पे फुल नेम, ठीक है। Father's name, mother's name, date of birth सही भरना, डेट ऑफ बर्थ बिल्कुल सही भरोगे जो आपकी 10th की मार्कशीट में होगी, ठीक है। जेंडर, डोमिसाइल कहाँ का है आपका, कौन से स्टेट का, ठीक है, वहाँ से आप कुछ भी कर दो, लाइक मेरा दिल्ली तो दिल्ली हो गया। कैटेगरी अपनी भरो सही, OBC है तो OBC कर दो, NCL बनेगा आपका, अच्छी बात है। मतलब कभी कभी ऐसा हो जाता है कि NCL नहीं बन पाता तो आप बाद में UR में काउंट हो जाओगे, लेकिन अभी है ना तो आप OBC भर देना, क्योंकि इस टाइम पे नहीं मांगेगा वो फॉर्म फिलिंग के टाइम पे। ID proof दे दो, आधार ID proof में आपका देखो क्या क्या मांग रहा है, आधार कार्ड है, ड्राइविंग लाइसेंस है, पैन कार्ड है, पासपोर्ट है, वोटर ID है, 12th board का एडमिट कार्ड भी है, इस बार नीट में भी आया था ये, तो जो भी है आप वो लोग अपना भर देंगे। मैंने आधार कार्ड भर दिया तो मैं आधार कार्ड का नंबर यहाँ पे डाल दूंगी। इसी तरीके से आपका please bring the ID proof जो आप लेके आओगे वो आपको यहाँ लिख देना है, ठीक है। ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर है वो बोल रहे डालो, यहाँ पे डाल दो, एड्रेस डाल दो अपना सही से। फिर जनरेट, ये नीचे आप <clears throat> देख पा रहे हो generate registration ID and password, यहाँ से आपको एक आईडी और पासवर्ड मिल जाएगा, ठीक है, यहाँ से आपको आईडी और पासवर्ड मिल जाएगा। फिर इसके बाद आप लोग क्या करना है, एक मिनट, देखो हमने जब अपना रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड बना लिया तो उसके बाद हम यूनिक कोड जनरेट करेंगे, जो कब से हमारा अभी नहीं होगा वो, ये मैं सोच रहा हूँ मैम हो क्यों नहीं रहा, हो क्यों नहीं रहा, वो हमारा 12 मार्च से स्टार्ट होगा, ठीक है। 12 मार्च से हमारा जो है वो स्टार्ट होना है, तो उसके लिए उसके लिए आप जब आपके पास रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड मिल जाएगा और जब 12 मार्च आ जाएगी तो उसके नेक्स्ट डे से आप वो स्टार्ट कर पाएंगे। रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड आपने यहाँ डाला, कैप्चा डाला, लॉगिन करा, इसी के बाद आपको आगे प्रोसेस आ जाएगी कि आप अपने लिए यूनिक आईडी जनरेट कर लो। उसके बाद जब हम फाइनल रजिस्ट्रेशन करते हैं ना, तब आप इसी में जब आप प्रोसीड करेंगे आगे ना, तभी आपसे कोर्स पूछेगा कि कौन से कोर्स के लिए करनी है। तो फिर आप नर्सिंग में अप्लाई करोगे, पैरामेडिकल में अप्लाई करोगे, वैसे अप्लाई करोगे, फिर सिटी चॉइस और पेमेंट हो जाती है। पेमेंट पहले है, फिर सिटी चॉइस है, फॉर्म आपका पूरा हो जाएगा। अब ठीक है, तो परेशान नहीं होना कि मैम बेसिक रजिस्ट्रेशन तो हो गया पर आगे का फॉर्म फिलअप नहीं हो रहा, तो ये इतना ही करना है अभी। वो आपका 12 मार्च से अब स्टार्ट होना है, 12 मार्च से। ओके, I hope आपको ये फॉर्म वाला जो है पूरा समझ आ गया होगा। वेब इस साइट के लिए परेशान मत होना मैम कैसे कहाँ क्लिक करना है, कहाँ क्लिक करना है। डिस्क्रिप्शन में जाओ, वीडियो के लिंक है, वहीं पे आप क्लिक करो। Okay, bye bye, next video में मिलते हैं।